मोसम में अचानक आये बदलाओ के बाद सुक्रवार को खरगोन और आसपास के इलाकों में करीब 15 मिनिट तेज बारिस गिरी ये बारिस सेत्र में गहूं और चने की कटाई के लिए तैयार खड़ी फसलों को प्रहोईत करेगी खरगोन और कुछ इलाकों में हुई बारिस से कटाई के लिए तैयार खड़ी फसलों पर खराव असर पड़ेगा हाला कि शुक्रवार को एक आएक मोसम में आये बदलाओ के बाद कुछ ही मिन्टों में बारिस चली लेकिन कुछ ही देर में सडकेत तर हो गई मोसम विभाग इस बारिस को लेकर पहले ही आगाह कर चुका था फिलाल किसान अपने खेत में तैयार हो चुकी गेहूं चैने की फसल की कटाई की तैयारी कर रहे हैं कुछ किसानों ने कटाई शुरू भी कर दिये किसानों का कहना है कि शुक्रवार को ही बारिश से जादा नहीं लेकिन नुकसान तो है इस तरह की बारिश के करण गेहूं के कलर यानि चमकदार दाने का रंग फिका पड़ सकता है इससे बाजार में विक्री के वक्त क्वालिटी प्रभावित होने से कीमतों पर भी बुरा असर पड़ता है कल जो पानी गिरा है इसमें क्या है कि क्वालिटी भी जो शपेद गिर जाएंगे क्वालिटी नहीं आएगी और मार्केट भाव भी नहीं मिलेगा इसके पहले जो पानी गिरा है उसमें क्यों ही हमारे सब आड़े पड़ गए डिजयाने नीज निमार रिपोर्ट खरगोन